कल की जो क्लास थी उसके अंतर्गत हमने डिस्कस किया था कि भारत के अंतर्गत जो मानसून है उस मानसून का अनुपात किस प्रकार से पाया जाता है। यानी अगर रेशियो की हम बात करें तो वेस्टर्न डिस्टर्बेंस से लगभग तीन प्रतिशत बारिश होती है। इसी प्रकार से जो प्री मानसून है या जो साइक्लोनिक रेन है उस आधार पर भारत में 10 प्रतिशत बारिश होती है। और इसी प्रकार से जो दक्षिणी पश्चिमी मानसून है, जो कि आप देखेंगे कि भारत में अरब सागर और बंगाल की खाड़ी की तरफ से आता है, उसके द्वारा भारत में लगभग 74 परसेंट बारिश होती है। प्रत्यावर्तित मानसूनी वर्षा यानी लौटते हुए मानसून के द्वारा भारत में लगभग 13 प्रतिशत बारिश होती है। तो इस प्रकार से ये तो था बारिश का प्रतिशत कि भारत में किस प्रकार से रेनफॉल जो है वह इस प्रकार से चलता है। इसी प्रकार से हम बात करते हैं कि जो बारिश है वह समुद्र से दूरी बढ़ने के साथ घटती रहती है। अब पॉइंट टू पॉइंट देखते रहे और समझते रहिए कि किस प्रकार से घटती रहती है। तो हम देखें तो जैसे जैसे हम सी से दूर जाएँगे, तो सी से जैसे जैसे हम दूर जाएँगे तो मानसून की जो रेनफॉल का जो परसेंटेज है वह कम होता रहेगा। उसके पीछे रीजन क्या है कि रेनफॉल डिपेंड करता है कि जो विंड्स है उस विंड्स के साथ ह्यूमिडिटी कितनी है या उसके अंतर्गत नमी कितनी है। तो समुद्र के पास की जो विंड्स होगी उसके अंतर्गत आपको नमी ज्यादा देखने को मिलेगी और यही जो विंड्स है जब जैसे जैसे इंटरनल पार्ट्स के अंतर्गत जाएगी यानी आंतरिक भागों के अंतर्गत पहुंचेगी तो वहाँ पर बारिश कम होगी। जैसे कि लिखा हुआ मानसूनी जो रेनफॉल है वह घटती जाती है जैसे जैसे हम समुद्र से दूर जाते हैं। यही कारण है कि भारत में अगर हम मानसूनी रेनफॉल को देखें तो कोलकाता जो कि सी कोस्ट पर है तो वहाँ पर 119 सेंटीमीटर तक रेनफॉल होता है। पटना जो उससे थोड़ा सा इंटरनल भाग के अंतर्गत है वहाँ पर 105 सेंटीमीटर, इलाहाबाद में 76 सेंटीमीटर और जब हम दिल्ली तक पहुँच जाएँगे तब ये बारिश का जो परसेंटेज है वह और कम हो जाता है। रीजन कि हम सी से बहुत दूर जा रहे हैं। भारत की जो कृषि प्रधान अर्थव्यवस्था है, भारत की अर्थव्यवस्था कृषि प्रधान है और इस अर्थव्यवस्था के अंतर्गत मानसूनी वर्षा का बहुत ज्यादा रोल रहता है और इसी कारण जब मानसूनी बारिश नहीं होती या समय से पहले खत्म हो जाती है तो भी हमारी फसलों को नुकसान होता है और इसी प्रकार से शीतकालीन फसलों की बुवाई में भी कठिनाई आती है, क्योंकि अगर रेनफॉल नहीं होगा तो यहाँ पर भारत में एग्रीकल्चर फैसिलिटीज या इरिगेशन की जो फैसिलिटीज है वह डेवलप नहीं होगी। तो रेनफॉल जो है हमारी इंडियन इकोनॉमी के अंतर्गत एक महत्वपूर्ण रोल निभाता है। आगे बढ़ते हैं, मान भारतीय मानसून की उत्पत्ति के कुछ सिद्धांत हैं और इन सिद्धांतों में सबसे पहला जो सिद्धांत है वह है तापीय सिद्धांत या थर्मल थ्योरी, या जिसे चीर्ष मत विचारधारा कहा जाता है, यानी classical theory of Indian rainfall कहा जाता है। दिया किसने? एडमंड हेली ने दिया और एडमंड हेली ने सोलह सौ छप्पन में इस कॉन्सेप्ट को दिया। सीधा सा है कि यह कॉन्सेप्ट क्या कहता है कि भारत के अंतर्गत जो मानसून आता है वह डिसाइड होता है महाद्वीपों यानी कंटिनेंट्स और जो ओशंस है और उनका जो टेम्परेचर है, उस टेम्परेचर में जो वेरिएशन है, उस वेरिएशन के कारण तापीय विरोधाभास का अर्थ होता है कि महाद्वीपों और महासागरों के तापमान में फर्क है, या फिर तो महाद्वीप बहुत ज्यादा गर्म है या फिर महासागर बहुत ज्यादा गर्म है। इसका अर्थ ये हुआ कि जो भाग जितना ज्यादा गर्म होगा वहाँ पर उतना ही लो प्रेशर देखने को मिलेगा, और जहाँ पर लो प्रेशर क्रिएट होता है तो हमने पिछली कक्षाओं के अंतर्गत पढ़ा था कि जहाँ कहीं पर भी लो प्रेशर क्रिएट होगा it means वहाँ पर आईटीसीजेड बन रहा है, और जब आईटीसीजेड बनेगा तो हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ हवाएँ चलेगी और वहाँ पर बारिश होने की संभावनाएँ बढ़ जाती है। तो इसी को एडमंड हैली या अपने इस सिद्धांत के द्वारा समझाते हैं। देखिएगा, जैसे कि लिखा हुआ है कि ग्रीष्म काल के अंतर्गत यानी गर्मियों का समय, अब भारत के अंतर्गत गर्मियों का जो समय रहता है वह मई और जून के समय रहता है। तो उस समय सूर्य की जो किरणें हैं कर्क रेखा पर यानी ट्रॉपिक ऑफ कैंसर जो है वहाँ पर वर्टिकली जो इंसोलेशन है वह बहुत ज्यादा पड़ता है, यानी सूर्य की किरणें सीधी गिरती हैं और इसी कारण वहाँ पर क्या बन जाता है, लो प्रेशर का सेंटर बन जाता है, जिसे हम मानसून गर्त भी कहते हैं। और इसके कारण तापीय विषुवत रेखा उत्तर की ओर खिसक जाती है। तापीय विषुवत रेखा का अर्थ होता है क्योंकि बेसिकली जो विषुवत रेखा है यानी जो इक्वेटर है वह तो जीरो पर है, लेकिन जीरो से फाइव डिग्री ऊपर की तरफ नॉर्थ की तरफ और फाइव डिग्री साउथ की तरफ उसका जो वेरिएशन चलता है उसे हम कह सकते हैं कि खिसकाव। अब ये खिसकाव कब होगा, यानी जो रेखा है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पर, हाँ सही कहा आपने, लो प्रेशर होता है, उस कारण ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पर लो प्रेशर क्यों है, तो उसके पीछे जो रीजन है वह क्या है कि वहाँ पर उस समय बहुत ज्यादा टेम्परेचर है, तो टेम्परेचर हाई होगा तो उस समय लो प्रेशर क्रिएट होगा, तो लो प्रेशर क्रिएट होगा तो वहाँ पर आपको I T C Z देखने को मिलेगा। तो जहाँ कहीं पर भी हाई प्रेशर होगा वहाँ से अट्रैक्ट होगी हवाएँ जो हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ चलेगी। तो जिस प्रकार से लिखा गया है कि दक्षिणी पूर्व की व्यापारिक पवनें यानी जो साउथ ईस्ट की जो ट्रेड विंड्स हैं वह इस लो प्रेशर की तरफ अट्रैक्ट होती है, और ये लाइन यानी ये जो, अ, हवाएँ हैं जो एक्चुअली में ट्रेड विंड्स हैं, और ये जैसे ही इक्वेटर को पार करती है तो कोरियोलिस फोर्स के कारण, फेरल के नियम के कारण ये अपनी जो डायरेक्शन होती है उस डायरेक्शन से ये राइट हैंड साइड के अंतर्गत मूव कर जाती है और इसकी दिशा जो है वह दक्षिण पश्चिम। अब दक्षिण पश्चिम किस प्रकार से हो रही है, जैसे कि हमने कहा कि उत्तर पूर्व से चलने वाली, दक्षिणी, अ, पूर्व से चलने वाली जो हवा है, अब दक्षिण पूर्व से चलने वाली हवाओं का अर्थ ये हुआ कि ये जो हवाएँ है, जिस प्रकार से हमने कहा यहाँ इस बोर्ड के माध्यम से समझते हैं कि हमने कहा कि दक्षिणी पूर्व की जो हवाएँ हैं वह किस प्रकार से अपना डायरेक्शन चेंज कर रही है, तो हमने इस प्रकार से ये हमारा अर्थ और अर्थ के ठीक बी-, बीचों बीच हम बना देते हैं हमारी इक्वेटर, और हम इस, अ, डायरेक्शन के अंतर्गत देखिएगा कि पहले ये दक्षिण पूर्व यानी ये जो डायरेक्शन से जो ट्रेड विंड्स चल रही थी ये वेस्ट ईस्ट या फिर हम कह सकते हैं कि साउथ ईस्ट से जो डायरेक्शन से, अ, जो ट्रेड विंड्स चल रही थी, और यही ट्रेड विंड्स जब इक्वेटर को पार करती है तो इनकी जो डायरेक्शन होती है वो इस प्रकार से चेंज हो जाती है। और इस चेंज होने के कारण यहाँ पर देखिएगा हमारा भारत जो है वह इस प्रकार से है, तो यही जो विंड्स है जो साउथ ईस्ट से चल रही थी वह साउथ वेस्ट से चलने लग जाती है, और इस प्रकार से ऐसा कहते हैं एडमंड हैली। एडमंड हैली जो है वह इस प्रकार की बात को कहते हैं। क्लियर है? किसी को कोई डाउट हो तो पूछ सकते हैं।
सर वो थ्योरी वापस।
तो इस प्रकार से एडमंड हेली जो अपनी कॉन्सेप्ट को क्लियर करने की कोशिश करते हैं कि यही जो विंड्स है, यानी वापस रिपीट कर रहा हूँ कि दक्षिण पूर्व यानी साउथ ईस्ट से जो ट्रेंड्स ट्रेड विंड्स चल रही है वह लो प्रेशर की तरफ अट्रैक्ट होती है और जब ये इक्वेटर को पार करती है तो कोरियोलिस इफेक्ट के कारण ये अपनी जो डायरेक्शन है उस डायरेक्शन से ये राइट हैंड साइड के अंतर्गत मूव कर जाती है और उस समय इसकी जो डायरेक्शन है वह जो पहले क्या थी, साउथ ईस्ट थी, अब साउथ वेस्ट हो जाती है और यही साउथ वेस्ट मानसून के रूप में भारत के अंतर्गत प्रवेश करती है। बढ़ते हैं, क्योंकि ये पवनें समुद्र में लंबी दूरी तय करने कर आती है, यानी कहने का अर्थ यहाँ पर यह है कि ये जो ट्रेड विंड्स है ये बेसिकली कहाँ पर फ्लो कर रही है, ये इंडियन ओशन या हिंद महासागर के अंतर्गत बह रही है। तो हिंद महासागर के ऊपर बह रही है तो इन हवाओं के साथ आर्द्रता यानी ह्यूमिडिटी की जो मात्रा है वह बहुत अधिक होती है। ह्यूमिडिटी अधिक यानी आर्द्रता अधिक होने के कारण यह भारतीय उपमहाद्वीप में वर्षा लाती है और इसी मानसून को हम दक्षिणी पश्चिमी मानसूनी वर्षा के रूप में जानते हैं। ये सिद्धांत एडमंड हेली ने बताया। फिर ये तो हुआ मानसून भारत के अंतर्गत कैसे प्रवेश करता है। फिर गर्मियों के विपरीत जब आती है सर्दियाँ, जैसे कि अभी वर्तमान का जो समय समाप्त हो रहा है, सर्दियों के समय सूर्य की जो सीधी किरणें हैं वह मकर रेखा पर पड़ती है, यानी सन जो है इस समय वर्टिकली कहाँ पर है, ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन पर है। तो एशिया का स्थलीय भाग यानी एशिया का जो लैंड सरफेस है वह महासागरों की तुलना में अधिक ठंडा हो जाता है, क्योंकि वहाँ पर इंसुलेशन नहीं मिल रहा है। तो जब टेम्परेचर कम है यानी वहाँ पर प्रेशर क्या बनेगा, हाई बनेगा। तो इसी कारण यहाँ पर एशिया में उस समय क्या बन गया, हाई प्रेशर बन गया। और हाई प्रेशर बनने के कारण दक्षिणी हिंद महासागर में उस समय कैसा बना हुआ है, लो प्रेशर बना हुआ है। तो ऐसी स्थिति में हवाएँ जो है वह भारत से यानी भारत का या एशिया का जो लैंड सरफेस है वहाँ से यह ओशन की तरफ बहने लगती है, क्योंकि वह हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ जाएगी। स्थल से आ रही है तो यानी लैंड एरिया से आने के कारण इन हवाओं के अंतर्गत आर्द्रता यानी ह्यूमिडिटी नहीं होती है और इस कारण ये जो बारिश होती है, ये जो हवाएँ होती है, ये बारिश नहीं करती है। लेकिन कोरियोलिस फोर्स के कारण जब ये हवाएँ अपनी दाईं ओर मुड़कर, यानी अपने लेफ्ट हैंड साइड के अंतर्गत मुड़कर बंगाल की खाड़ी के अंतर्गत प्रवेश करती है, तो वहां से ये आर्द्रता ह्यूमिडिटी को रिसीव करती है और इसकी दिशा उत्तर पूर्व हो जाती है। इस कारण ये तमिलनाडु के कोरोमंडल तट पर बारिश करती है, जिसे हम उत्तर पूर्वी मानसून कहते हैं। तो हम दोनों को यहाँ पर समझते हैं जिस प्रकार से जो डायरेक्शन था, तो यहाँ पर हमने देखा कि एक तो यह डायरेक्शन है कि दक्षिणी पूर्वी जो मानसून है या फिर दक्षिणी पश्चिमी मानसून है वह किस प्रकार से चल रहा है। दक्षिणी पश्चिमी मानसून यहाँ से देखिएगा, ये दक्षिणी पूर्वी हवाएं चल रही है, इस इक्वेटर को पार किया, इक्वेटर को पार करते ही इसकी डायरेक्शन चेंज हो गई और चेंज होकर यह भारत के अंतर्गत प्रवेश करती। एक जो इसकी ब्रांच है वह अरेबियन सी से होते हुए भारत के अंदर पहुंच रही है और दूसरी इसकी जो ब्रांच है वह बे ऑफ बंगाल से होती हुई सीधी भारत के अंतर्गत यहाँ पर पहुंच रही है, क्योंकि यहाँ पर क्या है, लो प्रेशर बना हुआ है। तो ये तो रहता है भारत के अंतर्गत मानसून, यानी दक्षिणी पश्चिमी मानसून दो शाखाओं के रूप में, दो ब्रांचेस के रूप में भारत के अंतर्गत प्रवेश करता है। दूसरी जो स्थिति अभी हमने पढ़ी कि वापस जब लौटता हुआ मानसून, जैसे कि यहाँ पर आप देखिएगा कि यहाँ पर ये हवाएं फेरल के लॉ के कारण डायरेक्शन चेंज हो जाती है। ये यहाँ पर अरब सागर के मानसून के रूप में, यहाँ से बंगाल की खाड़ी के मानसून के रूप में भारत के अंतर्गत प्रवेश करती है। लेकिन जब वापस लौटती है तो इसकी ठीक दूसरी सी विपरीत स्थिति देखने को मिलती है, यानी वापस ऊपर से, यानी दूसरा जो सिद्धांत है वह डायनामिक थ्योरी है या विषुवतीय पवन सिद्धांत है। इसका जो प्रतिपादन है या डायनेमिक कॉन्सेप्ट और इक्वेटोरियल वेस्टर्लीज थ्योरी, जो हम थ्योरी अभी हमने पढ़ी है ठीक उसके समान ही है, थोड़ा बहुत फर्क आपको देखने को मिलेगा। उसका जो प्रतिपादन है, यानी इससे पहले हमने जो कॉन्सेप्ट पढ़ा वह एडमंड हैली का था, ये जो सिद्धांत है वह फ्लॉन का है। फ्लॉन क्या कहता है कि मानसून जो है, यानी भारत के अंतर्गत जो मानसून आ रहा है, ये पछुआ पवनों यानी जो वेस्टर्लीज है का सूर्य के उत्तरायण और दक्षिणायन की तरफ, यानी सूर्य का उत्तरायण कब होगा, जब सूर्य कर्क रेखा पर होगा, और दक्षिणायन कब होगा, जब सूर्य मकर रेखा पर होगा। तो इस प्रकार से सूर्य उत्तर से दक्षिण की तरफ जाता है तो उस समय आपके भारत के अंतर्गत मानसून होता है। यानी जब सूर्य उत्तर की तरफ जाएगा तो मानसून उत्तर की तरफ पहुंचेगा, अब सूर्य जब दक्षिण की तरफ जाएगा तो मानसून दक्षिण की तरफ पहुंचेगा। अब किस प्रकार से पहुंचता है तो देखिएगा, गर्मियों के समय में जब तापीय विषुवत रेखा में उत्तर की ओर खिसकाव होता है, तो आईटीसी जेड भी उत्तर की तरफ पहुँच जाता है। कारण क्योंकि उस समय वहाँ पर लो प्रेशर बन गया। तो जो विषुवतीय पछुआ पवन है, जो कि हमारी ट्रेड विंड्स ही है, यह भारतीय उपमहाद्वीप पर जो लो प्रेशर बना है उसकी ओर जाने लगती है और इससे हमारा साउथ वेस्ट मानसून यानी दक्षिणी पश्चिमी मानसून जो है वह बनता है। उत्तरी अंत उष्ण अभिसरण क्षेत्र यानी नॉर्थ आईटीसी जेड जो है वो जब कर्क रेखा पर बनता है तो उस समय वहाँ पर विक्षोभ भी देखे जाता है, यानी वेस्टर्न डिस्टर्बेंस जो है वह भी वहाँ पर देखने को मिलते हैं। नेक्स्ट, उत्तरी यानी एनआईटीसी जेड के सारे वहाँ पर विक्षोभ देखे जा सकते हैं। सर्दियों के समय जब सूर्य मकर रेखा पर होगा तो उस समय निम्न वायुदाब का क्षेत्र भी जो है वह उच्च वायुदाब के क्षेत्र में बल जा, बदल जाएगा। यानी जिस प्रकार से सूर्य की स्थिति बदलेगी और उसी के साथ साथ इन पवनों की जो दिशा है वह बदल जाएगी। जिस प्रकार से इस डायग्राम के अंतर्गत बताया गया है कि यहाँ पर देखिएगा आईटीसी जेड जो है वो कहाँ पर बना हुआ है, इस रेखा पर बना हुआ है। ये रेखा कौन सी है, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है, जिसे कर्क रेखा कहता है। यहाँ पर आईटीसी जेड बना हुआ है। रीजन क्या है, क्योंकि यहाँ पर इस समय लो प्रेशर बना हुआ है। लो प्रेशर क्यों बना हुआ है, क्योंकि यहाँ पर उस समय तेज गर्मी पड़ रही है। तो ऐसी स्थिति में यहाँ पर यह जो ब्लैक लाइन है यह इक्वेटर को शो कर रही है। तो इक्वेटर से यानी भूमध्य रेखा से जब ये विंड्स जो इसको पार करती है तो इसकी जो डायरेक्शन देखिएगा, डायरेक्शन जो साउथ ईस्ट थी वह इस लाइन को पार करते ही साउथ वेस्ट की तरफ से साउथ ईस्ट की तरफ चलने लगती है और यह हाई प्रेशर से लो प्रेशर से होती हुई सीधा कहाँ पर पहुँचती है, मध्य भारत की तरफ बढ़ती है। और यही जो हवाएँ हैं वह मानसून को भारत के अंतर्गत लेकर आती है। तीसरा जो सिद्धांत है वह जेट स्ट्रीम का सिद्धांत है। जेट स्ट्रीम क्या है, तो जेट स्ट्रीम जो है यानी उष्ण कटिबंधीय पूर्वी जेट स्ट्रीम। जेट स्ट्रीम क्या है, जेट स्ट्रीम वे हवाएँ हैं जो अपर एटमॉस्फेयर यानी क्षोभ मंडल के साथ चलती है और इसी हवाओं के द्वारा दक्षिणी पश्चिमी मानसून की उत्पत्ति होती है। तो जैसे कि किस प्रकार से यह क्रिया चलती रहे, तो सर्दियों का जो समय होता है उस समय पूरे पश्चिमी और मध्य एशिया में उपोष्ण कटिबंधीय पश्चिमी जेट चलती है। यानी सर्दियों के समय जो मध्य एशिया है वहाँ पर ये जेट स्ट्रीम अपर एटमॉस्फेयर के अंतर्गत चलती है और इनकी दिशा पश्चिम से पूर्व की तरफ होती है, यानी पाकिस्तान की तरफ से यह तिब्बत की ओर पहुँचती है और जब ये तिब्बत के पठार में पहुँचती है तो उसके अवरोध के कारण ये दो डायरेक्शन के अंतर्गत बढ़ जाती है, यानी बीच में आ गया तिब्बत का पठार और तिब्बत के पठार के आने के कारण यह जो है यह दो शाखाओं के अंतर्गत कन्वर्ट हो गया और दो शाखाओं के अंतर्गत बंटने के कारण इसकी एक शाखा तिब्बत के पठार के उत्तर से समानांतर बहने लगती है और दूसरी जो शाखा है वह हिमालय के दक्षिण में पूर्व की ओर चलती है और जो शीत ऋतु में भारतीय उपमहाद्वीप पर विक्षोभ लाती है। यानी सर्दियों के समय, जैसे कि अभी वर्तमान का जो समय है, इस वर्तमान के समय में यह जो जेट स्ट्रीम है वह चलती है। यहाँ पर देखिएगा जिस प्रकार से बताया गया है कि पश्चिम से जेट जो चल रही है, यानी सर्दियों के समय इस प्रकार की जेट विंड्स चलती है जो तिब्बत के पठार से टकराकर दो डायरेक्शन के अंतर्गत चेंज हो गई, एक नॉर्थ और एक हो गई साउथ। जो दक्षिणी शाखा है वह पश्चिमी विक्षोभ लाती है, यानी सर्दियों के अंदर जो अभी वर्तमान के समय में जो बारिश हो रही है उसको लाने में सबसे बड़ा जो रोल रहता है इस जेट स्ट्रीम्स का रहता है। यानी ये हवाएँ भूमध्य सागर मेडिटेरियन सी से भारत की तरफ इन डिस्टर्बेंस को लाती है और उसी के कारण भारत के अंतर्गत बारिश होती है। तो इस प्रकार से जेट स्ट्रीम्स जो होती है वह भी इंडियन ओशन या फिर हम कह सकते हैं कि भारत के अंदर पश्चिमी विक्षोभ के रूप में बारिश लाने का काम करती है। तो इसी को हम यहाँ पर समझ सकते हैं। तो इस प्रकार से जेट स्ट्रीम जो है वह भी भारत के अंतर्गत बारिश लाती है। गर्मियों में जब सूर्य का उत्तरायण, यानी गर्मियों के अंतर्गत सूर्य कहाँ पर चमक रहा है, कर्क रेखा पर चमक रहा, चमक रहा है, तो ऐसी स्थिति में उपोष्ण पश्चिमी जेट स्ट्रीम जो है वह तिब्बत के पठार के उत्तर में, यानी वह जेट स्ट्रीम थोड़ी सी नॉर्थ में चली जाती है, खिसक जाती है, उसका डिस्प्लेसमेंट होता है। और ऐसी स्थिति में भारतीय महाद्वीप उपमहाद्वीप के ऊपरी वायुमंडल यानी क्षोभ मंडल के पास उष्ण कटिबंधीय पूर्वी जेट स्ट्रीम, पूर्वी जेट स्ट्रीम का अर्थ होता है वो देखिएगा, इससे पहले हमने पश्चिमी जेट यानी हवाएँ जो है वह पश्चिम से पूर्व की तरफ चल रही थी ऊपर यानी ऊपरी वायुमंडल के अंतर्गत, और अभी ये हवाएँ कहाँ से चल रही है, पूर्व से पश्चिम की तरफ चलेगी। तो इस प्रकार से उष्ण कटिबंधीय पूर्वी जेट स्ट्रीम एक प्रकार की क्षेत्रीय या मौसमी जेट स्ट्रीम है और इसका जो उत्पत्ति है वो कब होती है, वो तिब्बत के पठार के बहुत ज्यादा गर्म होने से, यानी तिब्बत का पठार गर्म होगा और तब तिब्बत के पठार के गर्म होने के कारण वहाँ से जो हवाएँ उसके संपर्क में आएगी वह गर्म होगी और गर्म होकर ऊपर उठेगी और ऊपर उठने के बाद जो हवाओं के रूप में कन्वर्ट होगी वही जेट स्ट्रीम के रूप में बढ़ेगी।
यानी तिब्बत के पठार के पास की जो गर्म हवाएँ हैं वह ऊपर उठेगी और सोममंडल की परतों में पहुंचकर वह उच्च वायुदाब से निम्न वायुदाब की ओर चलेगी। तो इस प्रकार से यह जेट स्ट्रीम भी एक प्रकार से कारण होता है। तो यहाँ पर देखिएगा दो स्थितियाँ दे रखी है कि जेट स्ट्रीम जो है वह विंटर्स में किस प्रकार से चलती है। तो विंटर के अंतर्गत देखिएगा हवाएँ जो है वह एरो जो है वह साउथ की तरफ है और यह साउथ की तरफ का जो एरो है वह इंडिकेट कर रहा है कि हवाएँ जो है यानी यहाँ पर क्या बना हुआ है, हाई प्रेशर है और उसके कंपेयरली यहाँ पर क्या है, लो प्रेशर है। इसलिए हवाएँ इंडियन जो पेनिनसुला है या भारतीय उपमहाद्वीप है वहाँ से ये साउथ की तरफ चल रही है। इसी प्रकार से समर के अंतर्गत देखिएगा, समर में क्या फिनोमिना बन रहा है कि आईटीसी जेड जो है वह नॉर्थ की तरफ बना हुआ है, यानी यहाँ पर क्या है, लो प्रेशर है। तो लो प्रेशर होने के कारण जो ट्रेड विंड्स जो इंडियन ओशियंस के अंतर्गत है वह वार्म राइजिंग जो एयर है वह धीरे धीरे अट्रैक्ट हो रही है भारत की तरफ और भारत का यह देखिएगा ये हवाएँ जितनी भी हैं ये समुद्र के ऊपर है, तो समुद्र के ऊपर से चलने के कारण इन हवाओं के अंतर्गत नमी अधिक होती है और नमी अधिक होने के कारण ये जो समर के बाद जो मौसम आएगा उससे यहाँ पर भारत के अंतर्गत बारिश अधिक होगी। और ये हवाएँ जो सर्दियों के अंदर चल रही है उसमें ये हवाएँ कहाँ से आ रही है, स्थलीय भाग से आ रही है, तो स्थलीय भागों से आने के कारण ये बारिश नहीं करेगी, केवल यहाँ पर, यानी ये हवाएँ जो है केवल यहाँ पर कोरोमंडल तट पर इस समय बारिश करती है और कहीं पर। तो सर्दियों के समय जो बारिश होगी वह केवल और केवल कोरोमंडल तट पर होगी और गर्मियों के अंदर जो बारिश होती है या गर्मियों के बाद जो बारिश होती है वह बारिश आपको पूरे के पूरे भारत के अंतर्गत देखने को मिलती है। तो इस प्रकार से यह जो हवाएँ हैं लगातार चलती रहती हैं। इसके अलावा एक और कॉन्सेप्ट है जो अल नीनो का है। अल नीनो का कॉन्सेप्ट को हम कल की क्लास रहेगी उसके अंतर्गत देखेंगे।